अभी हम लोगों के 25 जो है भी टेक्निकल जो है वह भी जॉइन कर चुके हैं और अगर आपके आज पास में जो भी हो उनको थोड़ा बोल दीजिए कि जल्दी से जल्दी जॉइन करें जैसा कि आपको मालूम है कि हम लोग हर महीं में एक टेक्निकल ट्रेनिंग आयोजीत करते हैं और इसी क्रम में आज आगरा सेंटर के बारे में और हम लोग को बीपी जोशी जी भुपिंदर प्रशाद जोशी जी इसके बारे में बताएंगे बीपी जोशी जी हमारे असिस्टेंट चीफ टेक्निकल ऑफिसर है और बहुत मल्टी टेलेंटेड आदमी है यह जैसे कि माने अभी PME, AKMU, DDO, OIC स्टोर बहुत सारी चीज़े अभी आए प्रिजेंट देख रहे हैं तो अब मैं आगे का जोशी जी को बोलता हूं और वो बारे में सभी ध्यान से देखेगा कि मारे सेंटर पर होता क्या है तो आप सभी इसको ध्यान से सुने और अपना जो आपका माइक है उसको को आफ रखेगा किसी को क्वेस्टन है तो एंड रेस कर लीजे और बता दीजे कि फिर हम लोग उनको अन कर देंगे बीज बीज में इंटरप्ट मत कीजेगा जोशी जी प्लीज आप कर सकते हैं धन्याबाद प्रमशकार सभी टेकनिकल साथ योगो मेरा गुट अफ्टरनून और वेलकम तो दी इस ट्रेंग सेशन हैं मैं क्लेर तो और जोड़ा बहुत आगरा के बारे में बताने की कोशिस किये साहिद आप लोग जो पिस हमारे हैं रिसर्च हुई है यह सेंटर के बारे में मैं अपना प्रेजिंटेशन स्टार्ट करता हूं आगरा का क्यार्मे सदाब्दी के सलमान ने किया था मौम्मद गजिनी ने इस प्राक्रों ने किया था तब राजा जैपाल साशंग कर रहे थे आगरा का स्रॉनिंग काल मुगल सामरेज के दोरान रहा जो मुगलों की जानी फ्रैपुर्ट सीगरी में बनाने की कोशिस करी पर वो काम्याब ना हो सकी आगरा अपने सांस्क्रितिक धरवर के पिश्ट में विक्यात है ताजमर साथ अजूबों में सामिल है आगरा किला अकबर दौरा पंदा सो पैंसेट में बनाया गया था इतामुद दौला का सामरगी नूर जहां ने अपने पिता के लिए बनवाया था यह पहला उन सफेज संग्वर्वर की पहली हमारत थी जाद तर लोग ताजमर को समझते हैं लेकिन उससे पहले इतामुद दौला का आगरा में एक पंध है जिसे दयालबाग सत्संगी कहते हैं स्वामी बाग उन में बहुत पुराने स्वमन्दिर भी हैं एक विलकेशवर नात महादेव का मंदिर है जो साथ सो साल पुराना वहा था पृत्विनात मंदिर जही प्रत्मा धौ पर जुग की गई थी राज रहेश्वर मंदिर जो नौ सौ साल वर्स पुराना है मन कामेश्वर मंदेव जिनका बाल कृष्ण पर मनो कामना को पूंग करने के लिए शिव जी नहीं निर्मित किया था रावली महादेव यह ब्रेल के पट्री पर परंतु इसको अटाने की बहुत कोशिज़गे पर यह अट नहीं सकते और कैला महादेव काफी कुछ गटित हुआ है कई स्वामाद मोगल सामराज अगरा वगरा के केंद्र के बात करें तो हमारा केंद्र छले सर पर स्वामाद में पहुंचने के लिए चार रेल्वे स्टेशन है आगरा चावनी राजा की मंडी आगरा सिटी आगरा फोर्ट और एक एयरपोर्ट भी है खेरिया पर जो मिलिटरी बेस्ट है अभी कुछ समय से वहाँ पर डॉमिस्टिक फ्लाइट चलनी शुरू हुई है आगरा केंदर की बात करें तो 1957 में एक मिनिस्ट्री औफ फूर्ट और अगरी कल्चर गोवर्मेंट ऑफ इंडिया के अंतरगत एक सब्सेंटर की रूप में स्थापित किया गया था नैंटीन 57 में इसे सोतंतर केंदर बनाया गया थाटियत सेट्टेम्बर 1967 में इसी आइसी यार के अंतरगत स्थांतरित हुआ 1974 में इसका नाम Central Soil and Water Conservation Research and Training Institute Research Center 46 आगरा रखा गया जिसका पुनहा नाम करण 2015 में Indian Institute of Soil and Water Conservation रखा गया अब हम आगरा के मौसम की बात करें तो आगरा का सब ट्रॉपिकल Continental and Monsonic है जिसमें विंटर्स शुष्क और हलके होते हैं जबकि जो गर्मी बहुत भीशन पड़ती है आगरा का उसेतन वर्षा 625 मिली मिली मिटर्स है जो जादा तर जुलाई टू अक्टूबर में साउथ वेस्ट मांसून की थान में उससे होती है अगर जो रेंफॉल डाटा अनलाइस करते हैं तो जो हाई रेंफॉल है मोर देन 20 मिटर वो सेकंड वीक ऑफ जुलाई से सेकंड वीक ऑफ अगस्त तक रहती है उसके बाद वर्षा कम हो जाती है थार्ड वीक ऑफ अगस्त से फर्स्ट वीक तक इसकी प्रभबली एट मिलिमीटर रेंफॉल पर वीक रहती है इसलिए कुछ समय से दिसंबर और जन्वरी के मेंने में इतना थिक फॉक होता है कि लेस तेन 100 मिटर की डिस्टंस पर देखना उसकिल हो जाता है जिससे कई बार एक्सिडेंट भी हो जाते हैं एक आगरा में उम्रेठा एटा मेनपुरी और यमना चंबल बीहणों के रूप में चिन्नित किया गया है बीहणों की डकेतों के कई वर्चस रहे सी कारण अंदुनी ग्रामीन इलाका पिस्ड़ा रह गया एक स्टड़ी के अनुसार जो क्या क सब्सक्राइब हो गया यानि ऑल्मोस्ट फॉर तैम्स इसलिए पंदरा साल में पहुच होगा साइंटर की बात करें तो हमारा जो एक टीवन पॉइंट सिक्स हैं इसमें पॉइंट सिक्स हैं जो है उसको किया गया है जिसमें टेरिसिंग लेवलिंग किया गई है जिन में ब जिसकी कॉस्ट अगर निकालते हैं तो सेलो डीप गली बैट्स को हम्सको टॉपस में बदलने के लिए पच्छिस सो रुपए से चाड़ हजार रुपए के बीस में लगी है और तो कॉस्ट अफ लेवलिंग जितना टोटल कॉस्ट है बारह हजार तीन सो पच्छिस रुपे जो मशीन कम मैंपावर से किया गया रुपए स्टेडिस को इंडिकेट करते हैं तो जो हमारा सिडी नुमा और संतल प्रिकरिया में उससे दो से चाड़ा चौदा परसंट का रुपए होता है रेंज अव रुनाफ जो अंडर डवलेप्ट है उसमें दो से चौबिस परसंट है जिसको हम डवलेप्ट करा जा सकता है अगर हम कैच्छमेंट शेत्रों को बढ़ाते हैं तो रुनाफ का परसंटेज और घट जाता है कंट्रूर टैचिंग में अगर हम रुनाफ का देखें तो तुन्टी सिक्स परसंट और तुन्टी पॉन्ट फाइफ सिक्स तन हेक्टियर रिस्पेक्टिवली होता है जो आगे अगर हम उसका एरिया बढ़ा देंगे तो वह यह जो लॉस है वो कम होता चला जाएगा कंट्रूर टैचिंग में सीशंग की प्रकरतिक पुनट जनम होता है जो पांसो ट्री पर हेक्टियर के लगबग में बढ़ते हैं गली हैड़ पे अगर हम उसको स्टेबलाइज करना चाहते हैं तो उसमें थोड़ी सी घास रगा दी जाए तो वह स्टेबलाइज हो जाता है कुछ स्ट्रेक्शर्स जो डवलब किये गए हैं केंदर पर हैड्रोलिज की स्ट्रेक्शर्स जिनका ट्रणाफ को कम करने के लिए है एक जो गली प्लग है इसकी जो गली में मिट्टी की मेड़ बनके पूरी तरह से बंद कर देते हैं चार-पांस साल में धीरे-धीरे मिट् करने के बाद उसमें बांस लगा दिया गया है जो बांस बहुत अच्छी तरह से डवलब भी हुआ है और साथ में इसके जो इरोजन है वो इरोजन बहुत कम हुआ है है कि दूसरा है आपका स्ट्रेट्ट ड्रॉप पानी का वहाओ को रिगुलाइस करने के दो तरीके है एक जो आपके रैट-बेसाइंड में दिख रहा है जो स्ट्रेट है इसमें पानी आए पानी से इसे स्टीब्ली नीचे गिरेगा सीधा दूसरा स्टेट है कि उसको स्लो और उसको काफी हद तक एक जहां पर है पानी का फ्लो एक जगे पर केंद्रित है वहां पर पाइप इस्पिल वे का नर्मान के जाता है जहां को यह उपर वाली स्ट्ट्चर में देखने हैं कि यहां से पानी का इंलेट है इस पानी के इनलेट से जितने वी पानी ऊपर भरा है वो पानी नीचे यहां पर आउटलेट पर हमारे वापस आ जाता है तो पानी को वहाव को रेगुलेट करने से जो हमारा स्वाइल इरोजन है उसको हम काफी हद तक कंट्रोल कर सकते हैं दूसरा एक शूट श्पिलवे है जो लास्ट में फोर्थ फिगर है इसमें आपका दो तीन चीजें हैं एक इनलेट एक आउटलेट एंड बीट में शूट इन में यहां पर इस इस सिंपल शूट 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 श्पिलवे यहां पर आपका सिरफ पानी के फ्लो को सिरफ एक ड्रॉप डाउन करना है अगर पानी अन कंट्रोल चाहेगा तो स्वाइल इरोजन बहुत जादा होगा दूसरा एक और है मॉडिफाइड शूट शूट श चीज होगी है एक नॉर्मल जो स्पिलवे है उसके साथ में थोड़ा सा बढ़ा करके और बनाया है साथ में एक स्ट्रेक्शर बनाते हैं विच गिवस्ट यूदर टूफिंग अप्रिंट इससे यह स्ट्रेक्शर वहां बनाए जाते हैं जहां पर आपकी हाइड बहुत ज् प्लस यह टूफिंग करने से जो उसकी कानेटिक नरजी है और फर्दर रिड्यूस किरी जा सकती है एक प्रीफ्रेडिटेड डॉपर स्ट्रेक्शर में पहले ही आपका स्ट्रेक्शर त्यार गया जाता है यह वहां पर लगा दियाएगा जहां पर आपका रुन आफ इसके अलावा हमारे आप सोनि में कर बनाया है जैसे गैबियन नगे dresses अगली जहां जो बुम्मी का जिरो पॉइंट टी मीटर से गहरी खाई हैं वहां पर यह गलीज बन जाते हैं इस हमारी जो आगरा में मिट्टी है वह सेंडीलों सेंडीलों होने के वारण कि उसमें वेजिटेशन बसली आसानी से नहीं पनव सकता है और क्योंकि सॉयल कॉम्पैक्ट नहीं ह हो जाता है जरासी तेजबारिश होगी दस्वालेजन अकर्स रिवाइन्स डिग्रेटेट हो जाते हैं जब इंटेंजिटी बहुत ज्याधा हो जाती है और यह मॉंसुन पिरेड में अधिक हो जाती है नाइंटीन सिस्टी टू और एट्टी की विच में डॉक्टर भूशन और शक्षेना ने जो स्टेडिस की थी कि सब्सक्राइब रेंगेज और मंतली इन वाल से उन से जो फाय है जो इरोजन इंडेक्स की अवन आई थर्टी है वो वेरी करते है तो हंड़ेट एटीन से 751 मेट्रिक यूनिट्स तक ऑन एवरेज अगर में बाते हैं तो 416 मेट्र यूनिट्स की थर्टी है अगर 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 टीवन हैट्यर से इन पंट शेक्टियर इस फांप को डिवाइड करें इस दे रेप्रेजेंटेशन आफ गलीड रीजन जो छोटे-छोटे-शोटे स्मॉल वाटर सेड में डिवाइड है इन में स्टेडि में रिविल के ए इस यू दिर हाइड रेंफॉल 10-14 परसेंट की रेंफॉल में टू टू टैन फोर टैन पर हेक्टियर बिना स्टेविशन मेजर्स के के एं तो इतना रन आफ और स्टेडिस की गई इस जिसमें जो रिवाइंस को तीन जेकां पर एक टॉप बॉटम एंड साइड वेज जिसम 25 मीटर 25 का एक्सपोजर बनाया गया यह स्टेडिस 1962 में हुए थी इसमें पहले घास पनी थोड़ी दिन बाद शरब्स पने और एंड आया पेड़ बनने में इस रिशर्च को लगबग 12 साल 12 साल के आयो तक तब जाके पेड़ों का निरमान शुरू हुआ जो टॉप में साइड में जो आपका है जिसमें पानी कम ज्यादा भी हो जाए तो मिल जाएगा जो बॉटम में भी मैजिक वराइटी जो फाइटो मास है जो इस स्केड़ीज में है 220 टन पर हेक्टियर हमें बायो मास मिलना शुरू हुआ फाइटो मास एक कागरा पीहट छेत्र में उत्पादन का चेत्र में कम उत्पादन का कारण क्या है कि पहला पानी का कम मात्रा में उपलप्त होना दूतरा अनेमित असमान वर्षाक होना इसी के कंट्रोल करने के लिए एक प्रक्षेत पर थ्री हेक्टियर के कैस्मेंट इर्च छेल एमें 0.8 हेक्टियर कमांड एरिया का एक तालाप होता गया जिसके किनार पे सिलापलिन लगाएगी ताकि पानी का सीपेश ना हो सकया इस पानी को एकट्टा किया गया इस पानी से जो लगबक 796 मीटर क्यूब पानी एकत्यत हुआ जो आगामी रभी की फसल में सिचाई के लिए उप्लाफ हुआ था इसको इसकी जो पॉंड की लाइफ है लगबक एट्स टू टैनियर्स है कि दो हजार नौ में मानिक पुरा पिनाट प्लॉक में एक वाटर सेट बनाया गया क्योंकि उसके पास उटंगन रिवर है यमना की ट्रिब्यूटरी है उस पे उसके पास एक स्टेडिस की गई इस वाटर सेट में बांस क्या पौधे लगाए गए स्टेकर डिवे में बैम्बू के सपोर्ट के लिए स्टेक्निक बनाए बना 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 के ताकि पौधों को पनपाइज अब लगबग बारा लाइफ सेविंग इरिगेशन दिये गए जिसमें दस से पंदरा लीटर पानी हरे को दिया गया ताकि वह सर्वाइब बांस सुस्क और मुश्किल वात साथ में जो उसकी फाइब्रेस रूट है आपस में जोड़ जाती है एंड नेचरल कैपस्टी टू रिजनरेट थू राइसों अपने आप अपने आपको रिजनरेट करता है इस कारण से मिट्टी के कटाओ को रोका जा सका वाटर होल्डिंग कैपस्टी को बढ़ा गया और न्यूट्रिंट्रेट को रहा है जा सका है यह स्टेडी काफी वर्टफूल रही है जहां पर ज्यादा प्टाव होना शुरू हो जाता है वहां पर अगर हम थोड़ा सा वेजिटेशन बेरियर लगा दियां आइपोमिया कार्णिया इसे हिंदी में बिस्रम भी कहते हैं तो इसके किनारे को स्थिर क्या जाता यह सारे प्लांटेशन हमारे फारं के नदि के किनारे हैं लेकिन नदी का किनारा जीदे-देरे और जादा कटता जा रहा है तो वहां पर यह वेजिटेटीव बैरियर काम नहीं करता है इस वेजिटेटिव में तनौरा में दीखा गया तो जो आपको पहली पिक्चर देख रही है कि इसमें मिट्टी का नदी ने बहुत ज़्यादा कटाव किया है इसको स्टेवलाइज करने के लिए इसमें एक जैटी का निर्मान किया गया तनौर आपके डॉक्टर आर्सी यादव उससे में इंचास्ते तू थाउजन्ट फाइल में यह निर्मान किया गया इससे जो यह कटाव हो रहा था उस कटाव को रोकने में बहुत मदद मिली यमना गंगा की सबसे बड़ी साहिक नदी है जो 1376 किलोमेटर की है यमनोत्री उत्राखन से स्टुरू होती है अलगा अलाबाद में गंगा नदी से मिल जाती है जहां दिल्ली तक इसका पानी लगबग बढ़िया है लेकिन दिल्ली से इटावा तक यहां पर पानी बहुत ज़्यादा प्रदूशित है लगबग यह स्ट्रेश 490 किलोमेटर का है जिसको जिसमें सीवेस नाली की तरह कि रहता है जिसको हम यूट्रूफ के सेगमेंट कहते हैं दोजार चौदा पंद्रा में भारत सरकार में जब किया गया तो यह स्ट्रेश पहले दिल्ली से था लेकिन अब यह सौ किलोमेटर आगे सिफ्ट हो गया पानीपत में है यानि ओल्मोस्ट 4590 किलोमेटर का जो स्ट्रेश है वह यूट्रूफिकेशन सेगमेंट के अंतरका तान्य इसका द्यमना को प्रदूश्यत करने का सबसे वड़ा कारण क्या है कि कि टीवन इंडिस्ट्रियल डिस्चार्ड्स एफुलेंट्स है जो इसमें छोड़े जाते है फिर इस्टेपी है जो रिवर के रिवर में सीदे सीदे छोड़ दिये जाते हैं जिससे कि रिवर बहुत अधिक पॉल्यूट होती है ग्राउन्ण वाट्र और यमना डावयर के सेंपल्स लिए गेरें विंटर में समर में पोस्टनिस इसाल में और न्यटा मतल ह्रा आगरा इस्ट्रियू रिटावाट इस्टे इन जगांवों पर ऐक इन सेंपलों से को डॉक्टर रमापाल और स्थांचन सर्मा इन यह सेंपल्स लेके इस स्टडी को कंड़र्ट किया था इससे जो मिला है कि 2015 से 2020 के बीच में कि the concentration of average humidity is cadmium सबसे आगे lead, chromium, copper, manganese, zinc और iron यह heavy metals हमारी body के बहुत ज़्यदा harmful है यह जो हम downstream जब जाते हैं तो downstream पांच किलोमेटर पर जो last municipality train है जहां पर उन्होंने स्टीपी छोड़ा था वहां पर सबसे ज़्यादा concentration ना उसके बाद concentration इसका कम हो जाता है जो heavy metal का concentration सबसे ज़्यादा में मिला और सबसे कम हिटावां में मिला जो HPI heavy metal pollution index जो pre-monsoon में पहुचा जाता उसके बाद post-monsoon में और rainy season में क्योंकि rain बहुत ज़्यादा हो जाती है तो उसके साथ अपना pollution में चले जाते हैं तो least HPI मिला है जो heavy metals है पालक के पत्तों में सबसे ज़्यादा मिलता है और प्याज के जड़ों में प्याज के पत्तों में कम मिलता है as compared to bulk of the onions लेकिन इसके सब्सक्राइब एक पॉजिटिव चीज यह है कि यमना के रिवर में NPK का लेवल बहुत हाई है जिसको हम attractive source of irrigation यह potential fertilizer के रूप में भी यूज़ कर सकते हैं कि 230 km का टोटल कि 388 km मत्रा इसको identify किया गया जो अगरी कल्चर के लिए suitable है होटी कल्चर को हम देखें हैं तो होटी कल्चर में क्योंकि कंडिशन ड्राइब है संदी लूम संदी स्वाइब संदी लूम सॉइल है इरिगेशन फैटलिस कम है तो यहां पर जो हाड़ी प्लांट से वह हो सकते हैं जिसमें आमला बेर करॉंदा किन्नो अनार बेर यह होटी कल्चर के प्लांट से जिनको होगा है जा कि फारंपर नर्सरी में हमारे पास बारा तरह के बेर हैं अलिगंस बनार्सी गोला जोगिया कंडेर कालन करका मुर्या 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 नर्मा उम्रान पॉंडा सफेदा पॉंडा किन से इनको एस्टैबलिस किया गया और यह पाया गया कि पॉंडा सफेदा सबसे ज्यादा इल्ड देता है 33 किलोग्राम पर ट्री और 10 टन्स पर हेक्टियर उसके बाद जो सेकिंड वराइटी है यह बेला अंगोला यह स्टेडिस डॉक्टर कुमार और डॉक्टर गुशन ने की करी थी करॉंडा जो है वो आईरन और विटाबिन सी का रिस्ट सोर्स है इसका इस्तमाल हमचार बनाने के लिए जैली कैंडी या कलरड वाइन में इस्तमाल होता है क्योंकि इस प्लांट के थौन होते हैं तो इसको हम फैंसिंग के रूप में भी यूज़ कर सकते हैं नॉर्मली यह माना जाता है कि बक्रियों के चर्णने से सोयल लॉइस और रन आफ ज्यादा बढ़ जाता है किसी को जानने के लिए एक प्रजेक्ट है गोड ग्रेजिंग और वाटर सेट वेजिटेशन कंटी की डॉक्टर प्रजाबती और उनके साथ हो 1989 में इसमें इसके लिए 7.3 हेक्टियर के प्लांटेशन चोटा वाटर सेट चुना गया इसमें घास दी गली को क्रेट किया गया और गली प्लक्स दौ से 3 हेक्टियर में लगाए गया है कि चोटा वाटर सेट में ट्रैंगूलर वियर बलनाया गया art और उसमें आटोमेटिक वाटर स्टेस लेवल रिकॉर्डर सॉल और वाटर लॉज को जानने के लिए लगाए गए इस्टार्टिंग में वाटर सेड में 289 पर हेक्टियर थे जिसमें दो गोट जमना परी दो गोट पर हेक्टियर दो साल के चोड़ गे उसके बाद इंटेंस ग्रेजिंग के लिए चार गोट परती हेक्टियर चोड़े गए इससे यह पाया कि ज्यादतर जो गोट जो बक्रियां चड़ती है वो श्रप्स ट्री फॉयलेज जो दो मीटर की हाइड तक होती है दो मीटर के अबाव हाइड वाइड लेग पान तो बक्रियों के चनने से कोई भी नुकसान नहीं होता है तो उससे यह निस्कर्श निकाला कि अगर चार बक्री प्रती हेक्टियर में बीस साल पुराने जंगल में छोड़ी जाएं जिसमें दो से तीन गली प्लक्स हैं तो इसका एडवर्स एफेक्ट नहीं पड़ता है और रन ओफ और स्वाइल लाज को मिंटेन किया जा सकता है लेकिन इसके साथ गोट्स पर जो 1.6 किलोग्राम पर गोट पर मन्त के लिए उनका बॉड़ी वेट बनता है जिससे 1600 पर हेक्टियर पर एयर की इंकम जेनरेट हो सकती है एक्ग्रो फोरेस्ट्री जानी अग्रिकल्चर एंड फोरेस्ट्री को मिलाने के लिए कि स्टेडिस की गई डॉक्टर उम्प्रकास एंड अदर्स के दार 2001 में इसमें प्लांट्स लगाए गए एक पहला पिरिमेंट टीवन में बॉटम लेस्ट जो बॉटम लेस्ट विटिमिन तारपोर के ड्रंग को नीचे से खोकला करके उसमें यह प्लांट लगाए गया दूसरे में लगाए गया तो दोनों तरफ ट्रेंट्स लगाए गए 50 इंटू 30 किसी रूट मेनेजमेंट के लगाया गया और पांच में कोई प्लांट्स नहीं था नुट्ट टो प्लांट 10 मिटर के डिस्टेंस थी जिसमें बाजरा और वीट की क्रॉप ली गई यह सेकिंड वालेस्ट में आपको वीट की क्रॉप दिखाए दे रही हैं तो इसको रेंड किलोग्राम पर हेक्टियर और उसके बाद नो रूट जिसमें कोई रूट मेनेजमेंट दे शिक्स थाउजन एट हंड़ेस्ट किलोग्राम पर हेक्टियर ट्रेंचिंग में और पिट्लाइन पॉलिटियम तो इसका जब पॉस्ट बेनिफिट रहा इस वांट 2.36 इन बाटम कि हम इससे क्या हुआ कि जो हमारे पास इल्ट है लेस्ट भी होगी तो प्रॉप रिडिक्शन से हमारा जो कॉस्ट है वह इंक्रीज हो जाता है एक नया एक्सपरीमेंट स्टर्ट वाइब और अग्रिजल फार्मिंग यह लास्ट यह हमेरे सेंटर पर इंट्र डीज हुए और सेंटर में भी इंट्रोडेस्टल फामिंग चो प्रैक्टिस है कि नेच्र अप्लिकेशन आफ फामिंग सिस्टम विद्र विद और अव्कु करने के लिए यह इंडिया में इनके सुटेबल प्रॉडेक्टिविटी देखी गई और उसके अनुसां कि स्वाइल्ट लेखी क्रॉप क्वालिटी की वेरियस क्रॉपिंग सिस्टम में जो परंप्यागत तरीके हैं हमारे प्रिशी के या नेच्रल इसमें आपका जो प्लॉट साइज लिया गया तैंट त। फवाइव मीटर आर्बडी चार अप्लिकेशन से एक में आपका कनवेंशनल जो प्रंप्रंगत है उसमें आपका इंट्रेट नुट्रेट मेनेजमेंट प्रिक्टिस सुरू गई दूसरे में कनवेंशनल क्रॉपिं में नेच्टरल फार्मिंग प्लस बायो मास्ट मुल्च 2.5 तन पर हेट्टिय डाला गया चौथे में क्रॉप डाइवर्शिपिकेशन इंट्रेटर नेच्टरल मैनेजमेंट प्रैक्टिस करी गई चौप पांचवे में प्राइवर्फिकेशन विर नेच्टरल फार्मिंग ब में सब्सक्रिवा क्या के बाद थर्टिड़ें के अदू कि उडए हैं सब्सक्रेशंस के खौए देना है जिवामृत बन जाता है घंजेवांृत बनाने के लिए गोबर्थ को छहाय में रखते जो बनाए जिए इसको छोड़ देते हैं पान्स लिटर चुना धाइसोग्राम पानी बीस लिटर और खेट की मुट्टी मुट्टी वर इसको 24 गंटे के लिए छोड़ देते हैं और दो बार हिलाते हैं उसके बाद जो बीज हैं उसके उपर यह छड़क दे जाता है बीज को चाहे में रखा जाता है और सूख जाना है के बार जब सूख जाता है तब उसको हम वुवाई में इस्तमाल करते हैं तो यह नई टेक्नीक है इससे कोश जीवामरेट जीवामरेट से उसको हम यूज करें थाकि और्गनिक फार्मिंग को बढ़ावा मिले है जलालपुर में जलालपुर में जलालपुर धनीना देवरी जगनेर ब्लॉक में आते हैं उपर की अगर सदय की बात करें तो अपर रेट सेंट स्टोन है जो कम गहराई तक है मिडिल पॉश्चन में हैवी टेक्षर की सोईल है जिसका जो बेस है वो कठरुप्रित है बहुत हार्ड बैन है नीचे लोवर पॉश्चन में पॉर्स टेक्षर है जिसमें चैनल्स और गलीट फॉर्म नेट का नेट्वर्क बना हुआ है यह चित्र है जिसके मादियम से जिसमें कितना स्वाइल रोजन हो रहा है यह दिखाने की कुछिस की गई इस के जो चैनल्स पीचर्स थे रिसोर्स के कि यहां के जो किसान है इनकी जो मुख्य हुआ है आय का स्रोथ है वो क्रिशी है जादा तर लोग खरीव के सीजन में खाली छोड़ देते हैं सिंगल क्रॉप रोटेशन है कि फैलो खाली छोड़ा मस्टर्ड लिया या वीट लिया ग्राम एक ही फसल लेते हैं साल भर में पांसो चौबिस लगब इसमें रहती है जिनका कोपरेशन 31049 है इसमें से 853 मेल फीमेल्स और चिल्डर्न अभी क्योंकि युवा है तो बच्चों की संख्या अभी ज्यादा है टोटल जो लाइव स्टॉक्स है गटिस सेवनेड़ एटी वाटर सेट में जो स्मॉल और मार्जिनल फ्लावर फार्मर्स हैं जिनकी दो हैक्टेर से कम की लैंड है वह लगवाग 84.2 परसंट है यानि लैंड होटिंग कैपिजिटी फार्मर्स की बहुत कम है इसमें कुछ जो एक्टिविटीज की गई कि धनीना में एक तालाव को ठीक किया गया और इस तालाव के अगरद दो बात्रों बना गए ताकि महलाएं उसमें नहां सकें दूसरा इन में त्री ग्यॉजिंग स्टेशन बनाए गया कि रुन ओफ और स्वाइल लॉस को देखा जा सके जिसकी कीमत लगबग 3.5 लैक थी दहीना में जो पॉंड था उसकी डिसिल्ट किया गया इसमें लगबग 0.9 लैक्स का ऐसा खर्च हुआ जिससे कि वाटर रेन वाटर स्ट्रोडिंग कैपेसिटी बड़ सकते हैं इसी दोरान में दो एनिमल हेल्ट कैप भी लगाएगे जलालपूर में एक जिसमें डॉक्टर्स ने और हमारे मगदूम से उन्होंने यहां के जो प्रशु हैं उनके दवाईयां और जो कुछ उनको बता सकते हैं उन्हें बताया गया बारा ट्वेल्व वर्मी कंपोस्ट यूनिट बनाए गई जो ट्विन सिस्टम्स में ते देवरी में जलालपूर और धनीना में इनकी कॉस्ट नेचुरल फार्मिंग की तरफ आगे बढ़ें 25 यूनिट्स हानी बॉक्स लगा गए इस जिसकी की मत लगए 0.82 लैक्स है यह अल्टरनेट सोर्स ऑफ इंकम की तरह इस यूज किया गया समय समय पर ट्रेनिंग दी गई है शिक्स फार्मर्स टेनिंग्स होई है जो अधर एक डिवलेप किया गया 3.02 में जिसमें प्रॉपोसिस यूली फिरेरा अकेशिया निरोटिका अजरेडिका इंडिका पापड़ी और करन जिसमें घास नेपियर पारा गिनिया और यह लगाए गए 2238 पेड लगाए गए 14.32 हेक्टियर्स में जिनमें आमला बेल और बेर में थे पुरानी जो बंड बनी वी थी जिनका प्रोसेक्शन 0.3 हेक्टियर्स था और टॉप 0.5 मेक्टियर बाटम वन उनको रेनोवेट किया गया और कुछ नई बंड बन्स बनाए गई जिनका इरिया 0.9 मिटर स्क्वायर था वो बनाए गई गई जिनका 30 संटी मिटर 120 संटी मिटर एंटो 45 संटी मिटर जिस लगबक 7.0 हेक्टियर में जिनकी कॉस्ट 1.856 थी पांच फाइब लीज रिचार्ज फिल्टर स्कंस्टेक्ट किये गए जो टू बंदी समर्जेंस एरिया में जहां पर पानी ज्यादा एकटा जलालपुर और धनीना में जिसकी कॉस्ट 2.35 लैक्स ही टैन गली पिक्स गली प्लक्स बनाएगे मैसंडरी वह रेटेम किये गए इनकी कॉस्ट 1.873 जिससे वाटर हार्वेस्ट में मदद मिली में मुश्टर रेटेम करने में बाद है एक अब्जर्वेट्री टो लगाए गई थी ताकि मेट्रोजिकल डेटा वहां से मिल सके हैं जो कि स्टेडी से उसको को रिलेट किया जा सके हैं कि इसमें एक बैंबू प्लांटेशन रिवाइन बैट्स में लगाए गया इसमें बैंबू प्लांटेशन बहुत अच्छा रहा है कि एस कंपरेट टू फांटेशन करने के लिए ग्रीन मैनुरिंग जिसमें ध्याचा को लगाए जाता है जाता है उससे पहले बढ़ा हो जाता है तो उसको हम जोद देते हैं और यह उसमें एक व्यूट होता है कि आपको वीट या बंस्टर्ड की क्रॉप में आपको नैट् लब्द हो जाती है जो जो नीट्रेंट्स हट गया है नीचे की सोईल उपर उपर की सोईल नीचे आ जाती है और इट इस दवे कि जिससे हम स्वाइल की फटिलिटी को इंक्रीज कर देते हैं यह वन आफ दे टेक्निक्स डब़ट बाए आगरा सेंटर पहले जो किसान आजसे थे वह संजया तो ग्रीन ग्राम और मस्टर क्रॉप रक्टिस क्रॉप करने लगे ऑर उन से उन इंकम में फाइदा भी मिला है कि हमारे साथी जो टेक्निकल है जिन लोगों ने हमारी साथ मदद किये बीप्रशाथ स्वेश चंजी एक नितां से जुपाल च्वान सिंग अमित कुमार सभी का आपको दिन्यावाद करता हूं और आए थेंक है थोड़ा बहुत हवाद सेंटर के बारे में बदाने में तामिया फ्वाओ घ्राइब हूँ अब बहुत बहुत धन्यवाद जोशी जी आपने बहुत ही बढ़िया एक आज जो आगरा सेंटर के बारे में बहुत अच्छा इस बात का ज्यान होगा कि सभी को आगरे सेंटर जो जो भी कतिया भी लिया होहां से संचालिक की जा रही है इनके बारे में सुनने का माओका मिल और आपने तो बहुत अच्छा इसका बहुत अच्छी बना रखी तो अगर किसी का कोई प्रश्ण है कुछ जोशी जी से पूछ ना चाहिए से तो उन्हें समगरू रूप से बता दिया है सारी चीजे लेकिन अगर किसी जी मन में कोई शं मुझको लगता है बहुत अच्छी यह सब के लिए एक लेसल टाइप का हो गया कि जो आपने एक सेंटर की क्यों उसके बारे में नहीं बताया उसका हिस्ट्री भी आपने बताया और जो आपके हाँ जो सारी जो प्रोजेक्ट चलने हैं उनके बारे में बताया इंजीनिरिंग पहलो भी आपने चुआ है इसमें तो अगर किसी का कोई प्रश्ण है मेर को लगता है ऐसके यादो जी कुछ पूछना चाहरा है लग रहा है कुछ शगल से उनकी कुछ यादो जी कुछ पूछना है तो बसा है ऐसा था आपने सब घूम रखे हैं सब आपके आवाई नहीं आ रही है यादो जी आपके जो चैट बॉक्स इसमें शेयर भी करूंगा और अपने वाट्सएप ग्रूप इसमें भी शेयर कर दूँगा तो सभी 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 से आग रहा है अनुरोद है कि अपनी जो अपने सब्सक्राइब करने पहले को और अभी परसो डिरेक्टर सर ने मीटिंग ली थी हम लोग की यह जो टेक्निकल ट्रेनिंग है इसमें और क्या-क्या बहतर किया जा सकता है तो उन्होंने का कि उसी तर्ज पर कुछ ऐसे लेक्टर्स वनाएं सब बताएं जैसे कुछ हम लोग के काम हो का उसमें ज्यादा हो और उसमें क्या छोटे कुछ उस तरफे बताए तो जैसे अमित से मैंने बोला है अभी अभी है सामने जानकारी मिल जाए लेकिन यह कि थोड़ा बहुत जानकारी मिल जाए तो वह भी बहुत बड़ी बात होती है कि आप उस चीज को जानने को मिलता है जो देख रहा है जैसे अमित जी मिट्रोलोजी देख रहा है तो अगर उसके बारे में जानकारी शेयर करें तो काफी इन्फॉर्मेटिव होगी सबके लिए में मुरूगेशन जी ने भी अच्छा दिया था पिसके बार लिए 30 वाला तो अगर कोई भी आप में से कोई अपना भी आना चाहे इसमें बहुत ज्यादा उसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं बताना है उसमें जो आपना रिपोर्ट कैसे बनाएं आपको बोलना है तो ईस पर आगे हम लोगों बता साल को उनको दैक्टर से में बोला है कि एक साल का आप इसका जो ट्रेश्य का है टेक्निकल ट्रेश्य गैसी कि तो इसी पर कलेंडर बना देगे सालाना कलेंडर बन जाएगा तो उसमें क्या क्या टॉपिक है हम लोग के तो अगर सब बैठ की decide कर ले अगर कुछ suggestions दे कि भाई यह इसमें हम लोग एड कर सकते हैं तो हम लोग उसमें calendar में वो एड कर देंगा कोई अपना lecture देना भी चारहे तो उसको भी इसमें जगह देंगे सब्सक्राइब कर सकते हैं इसमें और रखा जाए आपके यहां पे चंडिगर में हो या आगरा में हो बेसिक चीज बता नहीं हो सब्सक्राइब करें जैसे मुरुगेशन जीन ने बहुत आगे की बात बता दी ऐसा नहीं हो करेंगी चोटे-चोटे लेके चलिए इसमें और ऐसा करिए कि जिससे सभी को उस चीज का घ्यान हो जाए तो अगर आप कोई सजेशन देना चाहिए आपके लिए सब खुला हुआ है उसी के बाद में शेर करूंगा पहले सबसे सब्सक्राइब करके बाग जाएंगे तो इसलिए राम प्रताब जी आप क्या से सेंटर से ऐसी चीज हो कि जो रियल में हम लोग कर टेक्निक जो कम्यूनिटी इसको बेनिफिट और जो सब और लेमें की तरह से सब समझ पाए उसको नहीं पता है वो भी समझ पाए आपके आवाई नहीं आ रहे नहीं प्रताब जी मांसुन सीजन में जो डाटा लेते ना सर जैसे रन ओफ के डाटा लेते हैं आप फड़ा सा अगर हो सकते तो इस ग्रूप में शेर कर दीजेगा ना जो आभी एड प्रिजेंट है क्योंकि एक साल का मलोग के इसमें प्रोगराम देना है टाइम टेबल जो एक साल का देना है तो आप सब मौन सुन भी आएगा सभी सीजन साहिंगे उसमें तो उसमें अधा जी कुछ बताइए आप भी कि अधिक कुछ बोलना चाहरा है कि अधिक का मेटरोलोजी वाला करेंगे और आगे थोड़ा बताएंगे और को मेटरोलोजी में और कुछ बताना चाहे सब के लिए सब्सक्राइब करेंगे और इस तरह का प्रावधान करने जा रहे हैं कि जो अटेंड कर रहे हैं उनको भी एक हम लोग एक सर्टिफिकेट दे सके और डिरेक्टर साब बोलना थे कि इसमें सब को एक अप्रिशेशन के लिए एक नंबर उसका पाल तु मिलेगा उसमें अगर कोई तरह से कोई करता है लेकिन यह कि अपना लेक्षर देना चाहिए तो इसको एक यह फाज़ा है कि इसमें अपना लेक्शर है वि.ॉ सउन रहा है तो आप वी कुछ सजेश्यूंस दीजरेब का जो अमों का मिटिंगुवाता अगे सार्व इसमांत लगग को कि अब आवाज आ रहे हैं चो आप नमस्कार जान नमस्कार सबसे पहले तो सभी स्पीकर जिनों अभी तक लिए डिलिवर किये हैं साथ रोताओं को बहुत सारी बधाई देना चाहता हूं क्योंकि आप रोग बहुत अच्छा प्रोगराम कंड़क्ट कर रहे हैं और बहुत अ अच्छी अपर्चुनिटी है इंट्रेक्शन का और आपने डाउट क्लियरिंग का और ये डाउट क्लियरिंग तभी होगा जब आप फ्री और फ्रेंक बिसकसन करेंगे आपको एक मौका प्रवाइड किया गया एक अपर्चुनिटी दी गई है अगर इसमें कोई सर्माने लगे कि मैं छोटी सी बात पूछ रहा हूं लोग क्या सोचेंगे तो ऐसा आप लोग ना सोचें ये छोटी सी बात है रिशार्च में कोई भी बात छोटी नहीं होती है वो सकता है कि जो अच्छी तरह से जानता हो उसके लिए छोटी चीज हो लेकिन जो नहीं जानता हो उस उसमें जो लोग अच्छी तरह से चीज़ों को जानते हैं और यह करते हैं मस्शूश करते हैं कि वो अपनी बात दूसरों को ही बता सकते हैं इससे और अच्छी बात क्या हो सकते हैं तो आप लोग अपनी तरह से जैसे भी चावांजी करें थे का आप लोग वालंटियर करें चाहते हैं कि बात करना चाहते हैं याप लोग thank you hanagi she rin and a और фटेंटे़ driving करें आप इस चीजemi को arriva हो सकता कि थड़ा बहुत आप हिष क्रहें हो लेकिन तो आप खुद बाद में रीडे करेंगे कि आप कितना अनंदारा इस बात में कि पहाना होता है लर्णिंग होने का और सीखने का तो मैं चाहूंगा ति जो अपर्चुर्टी मिली है इसका आप पूरा-पूरा फायदा उठाएं अपना प्रिपरेशन करें प्रजेक्टेशन दें दूसरों को लाव पहुंचाएं खुद भी लाव भानमीत हो इस तरह की चीज होनी चाहिए आदूसरी जो कह रहे थे भी चमान जी की डिरेक्टर सामने सजिस्ट किया है कि पूरे साल का एक कैलेंडर डबलप किया जाएगा कि हर महीने में क्या टॉपिक होगा और कौन आदमी लेक्टर डिलिवर करेगा उसका एक कैलेंडर बनेगा और तरह से प्रिंट होकर के पॉब्लिश भी हो जाएगा तो इस तरह की बेवस्था की जा रही है तो आपको एडवांस में पता होगा माली जिनका लेक्टर नौबर डिसंबर में है उनको फ़बरोरी मार्च में पता चल जाएगा कि उनके नाम में क्या टॉपिक एलाट हुआ है उनके क्या प्रिजेंटेशन देना है उनको किस तरह से बनाना है किस तरह से अरगनाईज करना है यह आपको टाइम मिलेगा फुल प्रिपरेशन का है और पुरी तरह से तैयार होनेगा और उसके बाद आप महसूश करें कि आ आप लग और भी बेहतर कर रहे हैं उस चीज को और जब किसी भी इंस्टिट्यूट का स्टाफ इतना बढ़िया करता है अपने इस्टिट्यूट में और बाहर से जो विजितर साते हैं उनके साथ जब आप इन चीजों को सेर करेंगे तो वो लोग खुशी के मारे गडगड हो अपनी बात को आपनी इंस्टिट्यूट के एक्टिविटीज को अतना उतना इंटर नहीं जा पाते हैं तो इन्हीं सब चीजों को देखते विए इस चीज की प्लान की गई थी पहले जो हमारी डिरेक्टर्टर साप से दिश्चिन हो रहा था था तो उन्हों नहीं यह कहा तो एक अपरचुनिटी है एक बर आउर मैं आप लोगों से कहना चाहूंगा और आप लोगों से निमीदन करूगा इसको आप लोग करिये और बहुत अच्छी तरीके से करिये अभी तक आप लोगों ने बहुत बढ़िया किया है उसके लिए भी मैं आप साहिका बहुत- को धन्यवाद को बहुत-बहुत आपका आपको बहुत-बहुत धन्यवाद सर मार्क दर्शन के लिए मैं अभी जैसे सर ने बताया अभी कि सबको थोड़ा-थोड़ा अपना सहीयोग करना पड़ेगा और इसमें हम लोग का ही फायदा है जो नए हैं बच्चे आरक है हमारे जो T1 और T3 वाले हैं आपको जितना भी आप इसमें अभी बोलने का आदर डालेंगे अपना आपको प्रिजेंट करेंगे तो उतना ही आपके लिए फायदा है आपके लिए इसमें कि जो भी आपके सब अपने हैं यहाँ पर कुई ऐसा इसमें यह नहीं कि मेरे से गलत हो ज लोग चाह रहे थी कि इसमें आगे इसका कुछ इसका फैदा भी मिले इसमें सभी को ना तो इसलिए मैं आप सबसे आगरे कर रहा हूं कि अब सब दिरे आप जो भी आपके सेंटर वाइस हैं तो आप लोग एक ऐसा चोटा से टॉपिक जादा बड़ा नहीं जाना है अब ज चोटे-चोटे काम आप कर रहे हैं उसको उसको एक तो जैसे आप चोटा सा वीडियो बना लें उसको दिखा लें एक दो स्लाइट बनाने ज्यादा देर नहीं हो पाए तो थोड़ी देर के लिए सई उसमें घबराने की और सर्माने की जलतनी है तो आप उसमें बहुत अच जो सीनियर आप में आपके साथ में हैं आप से कुछ अगर जो आप यहां पर जो प्रिजेंट करेंगे अपना कुछ भी जो काम करें और भी दिखाएंगे इवन तो आप लोगों को तो यह आप इसको एक ऐसा प्लैटफॉर्म सोचे कि हम लोग अपने आपको यहां पर अप अगर बहुत अच्छा होगा कि आप सभी इसको अमल में लाएं और जो अभी हम लोगों का एक घृद्धी है तो इसमें आप लोग अपना इसमें फीडबैक दीजिए कि इसमें क्या-क्या हम लोग कर सकते हैं तो अगर सब का समयोग रहेगा तो एक अच्छा कलेंडर हम लो इसकी सभी को ज्यादा लग रहा है इंतजार है इसकी कि किसी तरह से अच्छेटनेस की बिलेव है ना अगर किसी को को प्रॉलम है तो आप बता दीजेगा इसमें आप तो सभी से मेरा अनुग्रा है यह आप जो है इसको अपना जो मैंने आपको बोला है तो इसको थोड़ा सा ध्यान रखे और पताईए इसको क्या हम लोग कर सकते हैं इसमें और अब आज का जो लेक्चर हुआ है इसके लिए मैं अपने जोशी जी को बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं बहुत अच्छा उन्होंने आज लेक्चर दिया है और सबके लिए कि जैसे हम लोग को किसी अपने सेंटर के बारे में किस जानकारी देनी है तो इस तरह से हम कर सकते हैं एक हम लोग को इस चीज का पता चले जैसे उन्होंने चोटी-चोटी चीज़े जो प्रोजेक्ट है जो भी काम हो रहे हैं वहां पे उनको प्रेजेंट किया है तो यह सभी इसी तरह से अपने लिए छोटा-छोटा एक प्रिजेंटेशन बना सकते हैं और जो प्रदान कर रहा है यह लोग को इस प्लैटफॉर्म दे रखा है कि हम लोग आपस में डिस्केशन करें कुछ यह तोड़ा करें कि दूसरे से जाने कि हम लोग क्या क्या काम कर रहे हैं दूसरा मैं अपने जो लौटल ऑफसर है डॉक्टर बांके भी जी का उनका बहुत कि बहुत बहुत धन्यवाद है हमारे कोडिनेटर है शुरेश चौदरी जी बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं क्योंकि अभी परसों हम लोग जब उन्नोंने मीटिंग लीती तो हम लोग उन्हें बैठ के चुछ एक छोटा सा कुछ बनाया खागा तयार किया है उनका जो हमारी ट्रेणिंग होती है उसके लिए प्रियतमशील रहते हैं और हमारे जो सयोगी हैं हमारे अधिये वर्माजी आपगने आप सबसे ज़्यादे सब करता हूं कि आप लोगों ने सबने आके यहां पर बहुत शांती से सुना और इसको आप इसको फिलफ कर दीजिए और इसके साथ में यह मीटिंग समाप कर दो अगर किसी का क्वेश्चन ने तो बता दीजिए अदरवाइस हम लोग इसको क्लोस करते हैं thank you from yeah also yes yes what do you want to say from next time we will ask the speaker to speak in mixed language because we have got people from और बोग्गेंग्ढंग्न guidance, um All I s बेंदाक्राजी नहां जाकू गचिन्छी झेंच्टी केसमें खिसमाने एक थे इस्वारबाइन चीआर review विविए भी इंग्लिष। झाल झाल